बाडमेर जिले में लगातार बदमासों के होस्टले बुलंद होते जा रहे हैं बीती रात बाडमेर के पचपद्रा बागुंडी सडक मार्ग पर इस्तित एक महादेव पैट्रोल पंप देर रात एक बाइक पर आए नकाब पोस्ट दो बदमासों ने बंदू की नौक पर सेल्समें से लूट करने का प्रयास किया जानकारी के अनुसार रात को करीब साड़ा ग्यारा बजे एक बिना नमरी मोटर साइकल पर सवार होकर दो नकाब पोस्ट बदमास आये जो आपकी मुबाइल की स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं इन्होंने पहले अपनी बाइक में पैट्रोल भरवाया जैसे ही पैट्रोल भरने के बाद सेल्समें अपनी आफिस की तरफ जाने लगा और बात्रूम में जैसे ही पहुँचा तो पीछे से दोनों ने उस सेल्समें को पकड़ लिया और उससे लूट की वारदात करने लगे इस दोरान सेल्समेन चीना जप्टी कर वहां से भाग गया तो पीछे से बदमासों ने फाइरिंग कर दी गणिमत रही कि गोली उस सेल्समेन को नहीं लगी अन्य था बड़ा हादसा हो सकता था इस पूरी गटना के बाद पेट्रोल पंप सेल्समेन ने पुलिस थाना पोस्ट बदमास जो पूरी तरीके से अपने मूँ को ढग कर पेट्रोल भरवाने रात को परीब साड़े ग्यारा बजे आये थे और उसके बाद उन्होंने बंदूक की नौक पर सेल्समेन को लूटने का प्रयास किया है इस पूरे मामले को लेकर पुलीस पचपदरा पुल पुलीस मोके पर पहुंची हैं उन्हों सेसी टीवी फूटेज अन्य आधार पर इन बदमासों की तलास में जुट गई हैं गौर तलब है कि लगातार इस्वरगार की वारदातें जिले में हो रही है और बदमासों के होसले बिलंद होते जा रहे हैं ऐसी ही लूट पिछले पुलीस ने आरोपियों को गिर्पतार भी किया हैं लेकिन इस दो आरोपियों को गिर्पतार करने के लिए पुलीस लगातार प्रयास कर रही है आप देखिए आपकी मुबाइल की स्क्रीन की तस्वीरों में की एक बदमास दो बदमास बाइक पर शवार होकर बातरूम की त और पीछे से इन बदमासों ने सेल्समेन पर फाइरिंग कर दी अब इस पूरी घटना को लेकर बाढ़ मेर के अतरिक्त पुलिश अदिक्षक नर्पत सिंग का क्या कहना है यह सुनिए पिछली रातरी को 11.30 के रवजी की बाद है बागोडी के पास में एक एच्पी का पैटल पॉंप है वाँ मोटर्चाइकल दो सवार आए और उन्होंने 500 रुपए सेल्समेन को जिए 200 रुपए को पैटल रहे और 300 रुपए सेल्समेन वापिस उनको देने के लिए अपने आप फाइल किया उस फाइल के आवाज सुनके वहां से पाड़ोशी जो उसके जो स्टाफ जागे थे वहां से भागे अभी इसकी हम डेपोर्ट दर्च करें पंजीबत करें और से सिटीव फूटरेज से और दूसरे एफर्ट से हम इसको जल्दी ट्रेस आप करेंगे